Hello everyone, my name is Meet and you are watching Technical Government Job All Over India YouTube channel. So आज हम बात करने वाले हैं ईएसआई की लेटेस्ट जॉब वैकेंसीज के बारे में, किस तरीके से आपको इस वैकेंसीज के लिए अप्लाई करना है, कौन-कौन सी वैकेंसीज है जिसके लिए आप अप्लाई कर पाएंगे, पोस्ट वाइज क्या एलिजिबिलिटी रिक्वायर्ड है, हर एक चीज़ को डिटेल में यहाँ पे कवर करने वाले हैं। आपने वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक जरूर देखना है because video का हर एक पार्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। एंड अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, इसी तरीके से चाहते हैं हर एक जॉब अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच जाए, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक करना, ताकि इसके बाद जो चैनल पे वीडियो आ रही है उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। बाकी इस अपडेट के अलावा देखिए बहुत सारे डिपार्टमेंट की वैकेंसीज है जो आउट कर दी गई हैं, जिसके लिए आप अपनी क्वालिफिकेशन, अपनी सिटी या फिर डिस्ट्रिक्ट के अकॉर्डिंग हमारी ऑफिशियल वेबसाइट www.karori.com, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, विजिट करके इन्फॉर्मेशन लेकर आप अप्लाई कर सकते हैं। हमारी ऑफिशियल साइट को आप गूगल पे भी टाइप कर सकते हैं, जैसे मैंने टाइप किया हुआ है पहले नंबर पे आपको साइट मिल जाती है। जितनी भी रिसेंटली वैकेंसीज आई है आप उसको यहाँ से चेक करके अप्लाई कर सकते हैं। कुछ भी हेल्प चाहिए आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं डेफिनेटली आपका रिप्लाई करूंगी। हमारा टेलीग्राम ग्रुप अभी जाके ज्वाइन करना, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। फेसबुक, इंस्टा दोनों पे फॉलो रखना, बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल पेजेस है, लिंक उसके भी डिस्क्रिप्शन में आपको दिए गए हैं। चलिए ज़्यादा टाइम ना लेते हुए सीधा बात करेंगे ईएसआईसी की लेटेस्ट जॉब वैकेंसीज के बारे में, कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या एलिजिबिलिटी रिक्वायर्ड है, कौन कौन सी वैकेंसीज है जो यहाँ पे रिलीज है, तो यहाँ पे हम सारी चीज़ों को कवर करने वाले हैं। तो वीडियो का हर एक पार्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक जरूर देखना और एक प्यारा सा लाइक जरूर करना। आपका एक लाइक मोटिवेट करता है आपके लिए नए नए अपडेट लेकर आने का। एक और आपके लिए गुड न्यूज़ मैं लेकर आ चुकी हूँ, मैंने आपके लिए एक नया चैनल बना दिया है, मीत शर्मा चैनल। आप यूट्यूब में टाइप करेंगे आपको पहले नंबर पर ये चैनल मिल जाएगा। Technical government job all over India पे डेली आपको दो वीडियोस मिलती हैं, इस चैनल पे डेली आपको तीन से चार वीडियोस मिलती हैं। इनफैक्ट जो ESIC की लेटेस्ट वैकेंसीज हैं और रेलवे की वैकेंसीज हैं, इसके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट तैयारी भी आपको यहाँ पे करवाई जानी स्टार्ट हो रही है, ठीक है, जिसके बैचेस में जल्दी अनाउंस कर रही हूँ, तो जल्दी जाके इसको भी आप सब्सक्राइब कर लेना। चलिए बात करें हम यहाँ पे ESIC की लेटेस्ट जॉब वैकेंसी के बारे में, कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या एलिजिबिलिटी रिक्वायर्ड है। फर्स्ट ऑफ ऑल एक चीज़ क्लियर कर दूँ, ये जो ESIC की वैकेंसीज आती हैं ये अक्रॉस इंडिया जॉब लोकेशन होती है, आप ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं, मेल फीमेल दोनों ही। आपके नियर बाई इसमें आपको जॉब लोकेशन मिलने वाली है, ये आपकी गवर्नमेंट जॉब ही रहने वाली है। वैकेंसीज पर काफ़ी टाइप की है। सबसे पहले अगर मैं आपको यहाँ पे पोस्ट बताऊँ तो वो देखिए आपकी है यहाँ पे मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए, जहाँ पे 3341 वैकेंसीज है। सैलरी की अगर यहाँ पे हम बात करें 18,000 से 56,900 तक आपकी यहाँ पे सैलरी रहने वाली है। एलिजिबिलिटी आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, इस पोस्ट के लिए सिर्फ और सिर्फ टेंथ पास अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है।
ट्वेल्थ पास चाहते हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन कम से कम जो क्वालिफिकेशन है वो आपकी टेंथ पास है फर्स्ट पोस्ट के लिए, ठीक है। तो वैकेंसीज भी काफ़ी यहाँ पे नंबर ऑफ मेंशन है, तो यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर पोस्ट की यहाँ पे बात करें तो नेक्स्ट जो पोस्ट है आपकी LDC की है, मतलब लोअर डिवीजन क्लर्क की वैकेंसी है, जिसके लिए 1923 वैकेंसीज आप यहाँ देख पा रहे हैं। सैलरी यहाँ पे लेवल टू के अकॉर्डिंग है, जो कि आपकी 19,900 से 63,200 आपकी सैलरी यहाँ पे रहने वाली है। इस पोस्ट के लिए आप ट्वेल्थ पास कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। जो मिनिमम क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है वो ट्वेल्थ ही है। मेल फीमेल दोनों यहाँ पर इस पोस्ट के लिए एलिजिबल है और यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। एज यहाँ पे हर एक पोस्ट की अलग अलग है। अगर मैं आपको ओवरऑल बताऊँ मिनिमम एटीन मैक्सिमम थर्टी टू तक भी अप्लाई कर पाएंगे, प्लस रिलैक्सेशन भी मिलेगा यहाँ पे तीन से पंद्रह साल तक का, वो आपको बाद में बताऊंगी कैसे किस पोस्ट के अकॉर्डिंग, ठीक है। अगली पोस्ट की यहाँ पे बात करें वो आपकी है अपर डिवीजन क्लर्क, मतलब UDC की, या फिर अपर डिवीजन क्लर्क कैशियर, ठीक है। तो दोनों को आप सेम प्रोनाउंस कर सकते हैं। यहाँ पे वैकेंसीज की बात करें six thousand four hundred thirty five vacancies हैं, जहाँ पे ऑल इंडिया आपकी जॉब लोकेशन ही रहेगी, ठीक है। अप्लाई जरूर करना है। यहाँ पे सैलरी के बारे में बात करें लेवल फोर के अकॉर्डिंग आपकी सैलरी है, जो कि आपकी twenty five thousand five hundred से eighty one thousand one hundred salary है, उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर यहाँ पे बात करें पोस्ट की, वो आपके देखिए हेड क्लर्क और असिस्टेंट की पोजीशन के लिए है, जहाँ पे three thousand four hundred fifteen total vacancies है। लेवल सिक्स के अकॉर्डिंग आपकी यहाँ पे सैलरी है, जो कि आपकी thirty five thousand four hundred से one lakh twelve thousand four hundred रहने वाली है, ठीक है। ये आपकी अलग अलग पोस्ट और अलग अलग क्वालिफिकेशन वाइज सैलरी है, ठीक है, जो आपकी मेंशन उन्होंने की हुई है। आ, एक चीज़ मैं मिस करके जो UDC की मैंने आपको वैकेंसीज बताई है अपर डिवीजन क्लर्क की, उसके लिए एनी ग्रेजुएट एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। आपने किसी भी डिसिप्लिन में पास आउट किया आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट अगर यहाँ पे बात करें नेक्स्ट प्रोफाइल के लिए, तो यहाँ पे जो नेक्स्ट पोजीशन है वो आप देख पा रहे हैं सोशल सिक्योरिटी ऑफिसर, मतलब SSO की पोजीशन, ठीक है। इसी के साथ मैनेजर ग्रेड बी और सुपरिटेंडेंट की वैकेंसीज है, जो कि आपकी two thousand five hundred ninety six vacancies है। यहाँ पे लेवल सेवन के अकॉर्डिंग सैलरी है, जो कि आपकी forty four thousand nine hundred से one lakh forty two thousand four hundred salary रहने वाली है। इसके लिए भी ग्रेजुएट कैंडिडेट एलिजिबल है और अप्लाई यहाँ पे कर पाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट अगर पोस्ट की यहाँ पे बात करें वो अगेन आपके मल्टीटास्किंग स्टाफ के लिए दो अलग अलग कैटेगरी के अकॉर्डिंग है। एक मैंने आपको स्टार्टिंग में बताई है, एक और आप यहाँ पे देख पा रहे हैं three thousand four three thousand one hundred forty two vacancies है, यहाँ पे देख पा रहे हैं ये ग्रुप सी के लिए है। इसमें आपकी जो सैलरी है एटीन थाउजेंड से फिफ्टी सिक्स थाउजेंड नाइन हंड्रेड है। इसमें आप टेंथ पास एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। जो मैंने आपको पहले बताई है मल्टीटास्किंग स्टाफ की, उसके में, उसमें भी मिनिमम क्वालिफिकेशन आपकी टेंथ पास ही रिक्वायर्ड है। इवन अगर ट्वेल्थ पास कैंडिडेट चाहते हैं वो भी मल्टीटास्किंग स्टाफ की पोजीशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो वैकेंसीज है मल्टीटास्किंग स्टाफ की पोजीशन के लिए ही है, ठीक है।
नेक्स्ट अगर यहाँ पे पोस्ट की बात करें, वो आपकी देखिए यहाँ पे लोअर डिवीजन क्लर्क की है। 1888 वैकेंसीज है ग्रुप सी के अकॉर्डिंगली 19,900 से 63,200 आपकी यहाँ पे सैलरी रहने वाली है, ठीक है। अब ये जो वैकेंसीज मैंने आपको सारी बताई है, इसमें अगर ओवरऑल क्वालिफिकेशन के बारे में या ओवरऑल एलिजिबिलिटी आपको बताऊं, एलिजिबिलिटी में देखिए सबसे पहले tenth twelfth any graduate eligible हैं, अप्लाई कर सकते हैं। इवन ग्रेजुएशन भी आपने किसी भी डिसिप्लिन में पास आउट किया है, जिस पोस्ट के लिए रिक्वायर्ड है ग्रेजुएशन, आप उस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके साथ साथ ओवरऑल एज मैंने आपको पहले ही बताई है, रिलैक्सेशन मैंने आपको बोला था बताऊंगी किस तरीके से होगा। ओबीसी को तीन साल का, एससी को पाँच साल का, अदर्स अलग अलग कैटेगरी वाइज होगा, जैसे कि पीडब्ल्यूडी अनरिजर्व के लिए अलग होगा, पीडब्ल्यूडी रिजर्व के लिए अलग होगा, एक्स सर्विस मैन अगर अप्लाई करना चाहते हैं उनके लिए अलग रिलैक्सेशन होगा। तो ये जो ओवरऑल आपका थ्री से फिफ्टीन ईयर्स तक का डेफिनेटली होगा, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग आप अप्लाई यहाँ पे कर पाएंगे। अब देखिए इसके लिए अगर बात करें आपकी जॉब लोकेशन, तो इसके लिए क्रॉस इंडिया रहेगी। आप इंडियन सिटीजन है, किसी भी लोकेशन से बिलोंग करते हैं, आप अप्लाई यहाँ कर सकते हैं। ये मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में भी बताया था कि हर कोई आप में से अप्लाई कर पाएगा। बात आती है इसके लिए कब से आप अप्लाई कर सकते हैं। अभी देखिए ये अपडेट आया है, ठीक है, इसमें कुछ दिन से हमें कुछ दिन में हमें नोटिफिकेशन कंप्लीट देखने को मिल सकता है, आप अप्लाई कर सकते हैं। ये जो लिंक है नोटिफिकेशन वाला वो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया, आप उसको रीड करके प्रिपेयर हो जाना है आपने, ठीक है, तैयार रहना है पहले से। और हमारा सेकंड यूट्यूब चैनल मैंने आपको बताया मीत शर्मा, सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि ESIC की वैकेंसीज हो, ठीक है, रेलवे, एसएससी, उसकी फ्री ऑफ कॉस्ट प्रेपरेशन हम यहाँ पे स्टार्ट कर रहे हैं, जो कि आपकी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट ही रहेगी। तो हमारे जो दोनों channel technical government job all over India and Meet Sharma, दोनों को सब्सक्राइब रखना ताकि कोई भी अपॉर्चुनिटी या कोई भी बेस्ट चांस आप मिस ना कर पाए, ठीक है। कोई भी क्वेरी या कमेंट जरूर करना। आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट अपडेट में मिलेंगे। Thanks for watching.